आद आप जमो कश्मीर राज्य में अपने बयानों के कारण या अपनी राजनीती के कारण एक अपना नाम बनाया है इंजिनर रशीद मेरे साथ हैं इस वकत और मैं आपको यह बताऊं कि जमो कश्मीर की राजनीती में एक लाख वोट लेना वो भी बिना पार्टी क्योंकि जहां People's Democratic Party, National Conference, Congress, भारत जिनताब पार्टी जैसी पार्टियां चुनाव लड़ रही थी, वहीं पर इंजिनरर रशीद भी चुनाव लड़ रहे थे, और एक लाख से ज़्यादा वोट इन्होंने अभी लोगसभा की चुनाव में लिये हैं। इनसे बात करेंगे, इनकी राजनिती के बारे में जानेंगे, और कोशिश करेंगे इनसे ये पूछने की भी, कि अगर इन्हें भारत के लोगतंतर में विश्वास ही नहीं हैं, तो चुनाव क्यों लड़ते हैं। इन्टर साब सबसे पहले आपको मुबारक बात देना चाहूँगा, कि एक लाख वोट आपने लिया, ना पार्टी स्ट्रक्चर है, ना आपके पास वो सब ऐलेमेंट है, जो नेशनल कानफरंस, पीडिप, बीजेप और कॉंगर्स के पास है, इसका श्रे किसे जाता है, और ये संभव कैसे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, इसका श्रे मैं अपने लोगों को देता हूँ, नार्थ कश्मीर के एक एक बच्चे को देता हूँ, जो नहुने, जैसा आपने खुद सही फरमाया, मेरे पास कोई पार्टी स्ट्रेक्चर नहीं था, नेट्वर्क नहीं था, और हमने आखर पे फैसला किया, मैं आपको ये बता दू, मतलब जब भारम बरना था तो सिर्फ एक दिन रहा था, तो हमने फैसला किया, हमें लड़ना पड़ेगा, तो मैं इसका सारा क्रेडिट उन लोगों को देता हूँ, जोनों ने एंसी, पीडीपी और सजालों की दमकियों, लालच, दोंस, दबाव के बावजूद, जो गरों से निकले, और मुझे वोट दिया, मुझे अफसुस इस बात का है, कि मैंने चार-पॉंच जन पहले फैसला लिया होता, मेरे साथियों ने तो शायद नक्षा कुछ और होता, और हमारे लिए इत्मिनान की बात ये है, कि लोगों ने बगहर किसी लालच के, हमारी एडियालजी को, हमारे तरीक एकार को वोट दिया, और मैं अपने लोगों को इन्शालला मायूस नहीं करूगा, इंजर साथ मुझे अच्छे से याद है, मेरी पहली मुलाकाच जब आप से हुई तो एक सूमों में हुई, साधरन साथ वेक्ती सूमों में बैठा हुआ और आपके साथ एक बाच्ची चुरू होगी अख़वार को लेकर, और तब आप अर्दू अख़वार में कालम लिखा करते थे, और मुझे ठीक से याद है कि आपने मुझे कहा था, यहां के लोगों को रहनमाई और रहबरी की जरूरत है, और साथ में एक ऐसे लोकतांत्रिक धांचे की जरूरत है, जिस लोकतांत्रिक धांचे में वो खुली हवा में सांस ले सके हैं, इंजर साथ आज आप से यह जानना चाहूँगा, कि आप अब राजनीती में हैं, दो बार चुनाव भी जीच चुके हैं, आपने लोगसबा का चुनाव भी लड़ा और लोगसबा के चुनाव में भी आपने बहुत अच्छे वोट ले लिए, आज आप से समझना चाहूंगा क्या कहेंगे इस सफर के बारे में? आप ने तो परानी यादें ताजा करनी, अगर मुझे मैं सही हूं तो दो हजार आठ था आप और मैं एकटे, सुमो में सिरनगर से बारामला की दरफ आ रहे थे, मैं चटान में लिखता था, मैं आज भी लिखता हूं, ग्रेटर किश्मीर के लिए, उजमा के लिए, और हमने जो थोड़ा बहुत, जिसको आप ठाट बार तो नहीं कह सकते हैं, मैं पहले से भी ज़्यादा फिर स्तवियतन सादा हो गया, क्योंकि बात यह है, मैं आम आदमी को रिप्सेट करता हूं, और लोगों ने मुझे एक आम आदमी के लिए वोड दिया, आम आदमी ने वो बात की, कोशिश की कि लोगों के जजबात की बात करें, हमने इस्तेसाली सियास्त नहीं की, हमने कोशिश, हो सकता है कुछ लोगों को हमारी बात से इकतलाफ हो, लेकिन हमने हमेशा बात की कि वो बात करें, जिसमें कोई लाजिक हो, जिसके पीछे कोई वजन हो, क्यांकि हम अपनी बात नहीं रखते हैं, हम वही बात रखते हैं जो हमारी नजरों में, people have a right to differ with us लेकिन हमने हमेशा कुछी की कि बात वही करें जो सही हो और जो लोगों के दिलों की धड़कन भी हो अब हम इतिहात पार्टी की बात करूँगा National Conference, People's Democratic Party दो बड़ी ताक्ते हैं आने वाले चुनाव हैं और मैं अभी जो कश्मीर में लोगों से बात कर रहा हूँ एक डर और खौफ है जहनों में लोगों के कि शायद दफ़ा 370 के साथ छेड़ चाड़ की जाएगी 351 को हटाया जाएगा तो हमें National Conference को वोट देना है इजनर साब कैसे देखते हैं मैं डिव रिस्पेक्ट में आपकी जन लोगों से आपने बात की है मैं इस दलील को टोटली रिजेक्ट करता हूँ यह National Conference का फैलाया हुआ एक माहूल है मैं आप मुझे इतना बता दें NC को लोग क्यों वोड ने Muslim Conference को National Conference में बदलना यह पाप भी NC ने किया आरजी इलहाक हिंडोस्तान के साथ वो भी NC ने किया जिस जहाज में हिंडोस्तान की फोज आई उसी जहाज में यहां से बेगम जहां आरा और बाग की फैमली शेख साब की गई अपने आपको सेफ किया यह वही National Conference है जिसने कांग्रेस के लोगों को गटर वर मगंदी नाली के कीड़े कहा लोगों से तरकिमावालात करवाया और फिर उनसे गले मिले यह वही National Conference है जिसने इंदरा अबदल्ला एकार्ट करके 22 बरस की राज शमारी की तहरी को जमीन बोस किया यह वही National Conference है जिसने 1987 के अलेक्शन में धान लियां की यह वही National Conference है जिसने हर बार कहा फारुख साबना कि पाकिस्तान पर बंबारी कीजे जिसने ही कहा कि हुडियत लेडरों को जेल बेश दीजे है और एक लाग से उपर वोट लेता है जैसा कि मेरे नाकदीन भी मानते हैं कि मेरे पास नो कोई स्ट्रक्चर था नो कोई पैंसा था नो कोई यह था और पहली बार मैंने वजीर आजम दरंदर मुदी साब को भी चिछ्थी लिखी दोनों पार्टियों के रहनमा एक रहनमा इस वकट उमर अवद्लल्र और ड्क्ठर फारुक अब्द्ल्ल्ल्र हैं दूसरी पार्टिया की रहनमा महब Lubबां मुदी जब सरकार में नहीं थे मुख्यमंद्दगी कुरशी पर नहीं थे तो उनकी भाशा भी आप जैसी ही थी उन्होंने अलगावादियों को उन्होंने कश्मीर घाटी में आतंक बादियों को कहा कि आप तुम्हारे रहनुमा आ चुके हैं तुम्हारे रहबर आ चुके हैं अब तुम्हें बंदुक उठाने की जरूरत नहीं है लेकिन जब वो लोग सरकार का हिस्सा बने, उनकी बोली भी बदल गई, उनका बात करने के लहजा भी बदल गया, और उनका काम करने का तरीका भी बदल गया, क्या कश्मीर के लोग, इंजिनर रशीद की शकल में भी एक ऐसे ही लीडर को बरता हुआ देख रहे हैं, कि आप च शायर मुझे उसका जवाब नहीं देना है, उसका जवाब लोग ने दिया, आज महबा मुफ्ती की नार्फ किश्मीर में जमान जबत हो गई, और सौथ किश्मीर में शायद वो तीसे नमर पे रही हैं, लिए जो पबलिक है, सब जानती है, दूसरी बात, इंजिनर रशीद जो आपने कहा, अलगावादियों की बाशा, अगुरवादियों की बाशा, जो जो आपने कहा, आई रिस्पेक्टि वर राइट तो स्पीक, लेकिन आई टोटली डिनाई इट, मैं हिंदोस्तान का सबसे बड़ा हमदर्द हूं किश्मीर में, जो चाहता है, कि फूजी के ग बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे, मेरा सवाल ही है कि देखें, आप जब मुख्यमंतरी के कुर्शी पर नहीं है, तो आप सब कुछ बोलते हैं, लेकि जब बैठ जाते हैं, पहली बात है, मैं एक छोटा आदमी हूँ, मेरे लिए, शायद मैं चाहता तो कि मिनिश्टर ब बागेगे, मैं हवा में महल बनाने का कायल नहीं हूँ, लेकिन एक चीज़ आप मतमे रहें, इंजीनर रशीद मरते दम तक अपनी बात पर काईम रहेगा, चाहे मैं में में ले रहूं, ना रहूं, मैं मुख्यमंतरी बनूं, या मंतरी बनूं, मैं एलेक्शन जीतूं, या मैंने यहां जब मैं आया, मैंने देखा कि नौजवान बहुत सारे हैं, और एक इंप्रेशन है बाहर की, कश्मीर के नौजवान के हाथ में पत्थर है, ये इंप्रेशन है, लेकिन मैंने बहुत सारे नौजवानों को यहां बाहर देखा, और कमरे में बहुत सारे नौजव के जरीए जा रहा है क्या वो सही है आपने जो सवाल किया बहुत ही वैलिड सवाल है यह और इसकी फिकर हर एक बंदे को होनी चाहिए इस्पेशली दोस्वार पालसी मेकर्स आपने खुद एतराफ किया कि हाँ पर मेरा जो हमारा एक बारा मुलागा कन्वेंशन था पहाँ शायद पॉल परसंटेज दस पंद्रा परसंट कम होता मुझे डंकी की चोड़ पर बात कहनी चाहिए दिल्ली की भी यही शिक्वा है मैं दिल्ली से है ना मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं फिर कहते हैं हम आपके हैं कून जब यह दुन्या को कहना है कि देखे आज ना अलीम चाहता है लेकि उस से जादा एक पुरमन माहूल चाहता है और कुश्मीर मसले का हल चाहता है जो उससे कमिटमेंटेंग की गई थी जो उसने अपने बाप दादाओं से सुना कि जमू किश्मीर का एक मुदा है जो नहरूजी ने वादा किया जो शुमला में हुआ टा मारती है तो वहाँ पर वही किश्मीरी नाजवान जो हाथ में पत्र उठाता है फूर्जों को उठाता है अमरनास यात्रा जब होती है कई बार गाड़ी पलती तो उन्ही जवानों ने उनको यात्रियों को भापाद निकाला चंद दिन पहले एक सियाख की मौत हुई वही जान बचाई ये मेरे ख्याल में कश्मीर के लोग कश्मीर का नाजवान ये मानता है कि जमो कश्मीर एक कुमिनल एजंडा नहीं है कुमिनल इशू नहीं है एक पुलिटिकल इशू है वो इस पुलिटिकल इशू का पीसफुल इंसाफ की बन्यादों पर नहाए की बन्याद को गिरिफतार करके वजीर आजम की कुर्सी से उतारा गया उसके बाद नेशनल कांफरेंस कांगरस हो गई कांगरस नेशनल कांफरेंस हो गई फिर नेशनल कांफरेंस कांगरस हो गई फिर कांगरस नेशनल कांफरेंस होती रही ठीक है यही तमाशा इस राज्य में लंबे समय तक होता रहा उसके बाद वो भी समय आया जब शेक मुम्मद अब्दुल्ला ने कांग्रस के लोगों के बारे में कहा ये गंदी नाली के कीड़े हैं आज मैं आप से जानना चाहूंगा कि भारते जंता पार्टी को सरकार बनाए हुए पिछले पांच साल हुए और पहले पां थी जिसका एतिहासिक तौर पर कश्मीर में कश्मीर के हालाथ को कश्मीर की सिचुईशन को खराब करने में सबसे एहम रोल है। उसके बारे मैं आप चुप़ी क्यूं साहते हैं। आपका मतलब? मैं कॉंग्रिस की बात कर रहा हूं उसके उसमा, आप मैंने इतिहास सारा आ मैंने का नेशनल कांफरेंस कांगरस हूँ, मैं उसी पूंट पर आ रहा हूँ, अगर आप जमू में किश्मीर में आप अस्मेली कवर करते थे, माशालला आपका बड़ा नाम है, बड़े जर्लिस्ट हैं, और आपकी नजर है मामला पर, मैंने अस्मेली में हमेशा कहा है कि बी किश्मीर मसला, मैं बिलकुल नरंदर मुदी जी से, अमीत शासे और बाकी लोगों से इतफाक करता हूँ कि जो किश्मीर का मुदा है, ये कांगरिस का खड़ा किया हुआ है, इससे ये इत्हास है, इसको आप बड़ नहीं सकते हैं, और मैं हर बार कहता हूँ कि पहले उन्ह ताश्कान में महादे कि यूनाइटर नेशन में गए, उसके बाद फिर उन्हें पाकिस्तान के दो टुक्रे कर दी, अगर कांगरिस इंद्रा गांदी पाकिस्तान के दो टुक्रे ना कर दी, तो शायर पाकिस्तान पंजाब में अकालियों को सामान नहीं देता, पाकिस्तान इसके बाद जो अफ़ल गूरु को फाशिय लगी, कांग्रिस ने दी,很ाल बच बहूं को फाशिय लगी, कांग्रिस ने दे दी, लहादा ऐक शीछ बी जेपी से हमें शिक्वाो है, मुझे इस बात है झाल इमस्लिम करेकर की बात करते हैं उसका मतलब यहां कि जो बाकी हमारे बाइए मांडर्टी कमूनिटी में हमें उनके ह except them का उनके रैइट्स का पूरा ख्याल रखना है और ज decorating हमारे होकोक लिए तो लिए आप जो कहना चाते हैं फिर आप यह ने कहना कि मुझे कुछ पूछा था बूल गया जो कहना चाते हैं लोगो पता लगना चाहिए इंजी नर्शीद है कुन वेशे सारे जानते हैं आप लोग नी जानते हैं मैं एक और जिस बताओं के मैं हम यहां हमारे यहां ऐसा नहीं कि हम किसी का गला दबा दें या जुबान बंद कर दें कि भाई नहीं बोलना है इसलिए आपको पूरा हक जवाब दे इसलिए मेरा सवाल यह है कि आपने बात की भारतिनता पार्टी की और आपने एक पर्टिक्लर समुदाए के बारे में कहा कि उनको लेकर जो है उनकी पर्टिक्लर पॉलिसी है लेकि निजनर रशीद सहाब 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ भारत आज़ाद होने के बाद हैदराबाद का जिसकोट एनक्सेशन होता है हैदराबाद के मुसल्मानों की पस्ती उनकी बरबादी उनकी तबाही की सबसे बड़ी वज़ा कॉंगरस थी और उसके बाद ये भी इतिहास है कि जितने दंगे 47 से लेकर 2001 तक हुए वो तमाम दंगे ना तो मुसलिम कायादत को याद है ना वो दंगे उन लोगों को याद है जो अपने आपको हुमन राइट्स का डिफेंडर कहते हैं ना कभी किसी ने ये कहा कांगरस से कि आप उन दंगू के लिए मुसल्मानों से माफी मांगे मैं आप से जानना चाहूंगा कि आप 2002 की बुनियाद पर जो गुजरात में हुआ गलत हो नहीं होना चाहिए तो सानिहे के बाद आपको नहीं लगता कि किसी एक आदमी का आंकलन इस तरीके से करना और सारा इतिहास बूल जाना ये खलत है जाती है अगर आपको याद होगा जब नरंदर मुदी जी ने दूसरी बार शपतली तो मैंने आर्टिकल भी लिखा जीके में मैंने लाई वीडियो भी किया मैंने उसमें ये कहा कि मुझे कुछ लोग उने सवाल भी किये मैंने कहा हिस्ट्री है हिस्ट्री 2002 में जो भी हुआ वो तो तारीक बन चुका है उसको कोई हटा नहीं सकता अब उसमें किसका क्या रोल रहा वो उपर वाला जानते हैं और अदालते जानते हैं लेकिन उसमें शायद अमीद शाजी और मूदी जी के लिए बहुत बड़ा पैगाम था मेरी उनसे ये गुजारिश होगी कि आप खुदा के वास्ते में ये बताई आपका दावा ये है कि आप महर्मानी करके इतना तो हमें बता दें कि जब गुजरात में जो भी हुआ उस वक्त अमीद शाजी और नरदर मूदी जी गुजरात में चाये हुए थे उन्होंने क्या क्या वो जाने उनका बगवान जाने क्यामत के दिन उनको जवाब देना है लेकिन जब कांगरेस की सरकार मूदी और अमीद शाजी और मूदी जी जी अगर कांगरेस आपको गुजरात में नहीं दबा सकी आप भी जमुर किश्मीर के लोगों की आवाज को दबा नहीं सकते जिस जलम की चक्की में बकोल उनके वो पिसे हुए थे उसी जलम की चक्की में किश्मीरी पिस रहा है जो कानून इमीद शाजी इपीज क्राइंग विक्टम अगर इमीद शाजी चला रहे हैं कि गुजरात में उनके साथ अन्याय हुआ वो सियास्त का शिकार बने उनको है कि कश्मीर और हंदुस्तान के मसायल की जड़ बदकिस्मती से नहरू जी के टाइम से मैं यह बताओं कि इंजनर साब आपका जो सहाफत का एक्सपीरियंस है वो जबरदस्त है आप हंदुस्तान से घूमकर कश्मीर के साथ को जोड़ ही देते हैं तो मैं आप से अब यह जा को मानेंगे कि लीडर्शिप का फुकदान है घाटी में कोई लीडर नहीं है कोई रहनुमा नहीं है जो भीड जब चलती है उसका भी कोई रहनुमा होना चाहिए आपको नहीं लगता कि जितना कियोस है कि आप किसी रस्ते पर चलते आचानक वहां पथर बाजी होना sudah नहीं है जितना आप लोग जो यहां के रहने वाले हैं यहां के प्रतिनी री है जो इतने सालों से कशमीर का प्रतिन दिली में करते आए क्या मानेंगे इस शीज को मैं आपकी बात इन पर्टिकलर नहीं कर रहा है लेकिं बाकी जितनी पार्टिया है सर आपका सवाल है इसमें थोड़ा लंबा जवाब होगा लेकिन जरूरी लोगों को बताना है इचास का है जब 89 में यहां बंदूक उठा तो हिंदोस्तान के दानिश्वर, पॉलिटिशन, सब उने कहा आप बंदूक छोड़ो पीसफली आप आजा हम आपकी बात सुनेंगे, पहले उन्होंने कहा कि यार हमें जेके लेफ से कोई प्राब्लम नहीं है, यह हिजब लमजाइने वाले बड़े बड़े बदमाशे, इन से आप लड़ो उनको छोड़ो, यासीन मिल एक जहांसे में आ गया, उस बेचारे ने ब मतलब निकल गया, पहचान दे नहीं, आज इस सिटेज़ बे खड़े हैं, मुझे एक चीज़ बताएं, आपने लिडरिश्प की बात की, सही आपने की, शरी तोर से भी प्रॉफिट का कहना यह है, खदीश मुबारक की है, कि अगर दो बंदे भी एकटे चलें, एको अमीर लाएं, रहनमा हर चीज़ में चाहिए, अगर गर में भी आप चार बंदे होंगे, एक को फैमली का हैड होना है, मैं आप से एक काउंटर छोटा सा प्रशन पूछता हूँ, गिलानी साब को नमाज पढ़ने की अजाज़त नहीं, जैम्या मजजद ताला बंद, यासीन मलिक जेल में, लीडर्शिप का वैक्यूम ने दिली ने खड़ा किया, जब आप बात करने के लिए आजाद नहूं, जब आपकी जबान पर सौमन ताले चड़े हूं, मसरत आलम पर चालीस पियसे, कासिम फुक्तू अटाइस बर्सों से जेल में, हमारी बहन आस्या इंदरावी गितिहार जेल में बढ़न, मुझे बताए, जो भी नहाँ लोगों के दिल की बात करना चाता है, उसकी जगा जेल में होती है, और यही वैक्यूम जब खुला हो जाता है, तो पिर कहीं जाकर मुसा पैदा होता है, जो शायद किश्मीरियों के लिए ठीक नहीं है, हम तशु के लोग, PDP के लोग, BJP के लोग, क्या क्या ताने हमने नहीं सहे, आप मैं नहीं कहूँगा आप की खातर, मैं कहूँगा कश्मीर की खातर, सच की खातर, इसलिए अब मुझे लग रहा है, एक शायद वही बजा थी, जब कल मैंने फारंबरा, ये लोग कहते थे चाहिए, इसलिए यूथ भी निकला, वही जवाँ जो पत्थर मारता था, उस निकलने जीनरशीद को वोड दिया, ये मैं आपको दावे से कह सकता हूँ, मैं नहीं कहता हूँ, सारू ने लिया, लेकि एक अच्छी तैदार उसकी थी, हम कोशिश कर रहे हैं, उसको एक डिर आप में भी आतंकवाद आया, क्या स्टेट ने किसी को बख्षा, मावादी आतंकवादी हैं, क्या स्टेट ने किसी को बख्षा, आप स्टेट के खिलाब बंदूक उठाएंगे, एक ऐसे मुल्क की तर्जमानी, इस मुल्क में बैठ कर करेंगे, जिस मुल्क का अपना ने वो साच है आप ने आप ये कर जो हम करना चाहते हैं आप ने का जिसके हम हकदार हैं जब हकदार हैं तो फिर रोकना तो जलूम है ना ने ये लाएटर नोट में का ताकि देखने वाले देख लें कि हम आपकी बात को गोर से सुन रहे हैं पहली बात की हम सब इनसाने के हमाजरागों में एक ही खूण दोड़ता है मेरे तक होता तो मैं सरहदों को मानता ही नहीं सारी दुनिया एक होनी चाहिए थी सारी दुनिया एक होनी चाहिए थी लेकिन आप जो हुआ है हम उसको बदल नहीं सकते हैं जमू किश्मीर ना पंजाब है ये जारकंट है और ने बंगाल है आप खुदा के वासे बता दीज मुद्धा तो मैंने हाल नहीं किया, तब तो मेरे वालिद साब का जनब भी नहीं हुआ था, जब नहरू जी युनाइटेड नेशन में गए, उसके बाद उनका जनब हुआ है, नहरू जी को मुझे माफ करें लफज कहने में, लेकिन कहना पड़ता है, उनको पागल कुते ने assembly है, assembly से बड़ी हमारी parliament है, parliament से बड़ी हमारी United Nations है, अगर हंदोस्तान महाच जाकर कोई commitment करता है, तो एक अच्छे देश का यही तरीका होना चाहिए, कि they should respect the commitments made with the people, और जब आप अलगावादी कहते हैं, हमने कब कहा हमें, पाकस्तान चाहिए, मैंने तो किभी नहीं कहा, म हम सारे जमू किश्मीर के लोग मिलके राइशमारी के वकित तरंगा हाथ में ले ले लें, एक बात, दूसरा important सवाल, मैं पिछले वर्ष 18 जुलाए के दिन, नरंदर मुदी जिसे मिला, मेरी लंबी बात उन्से हुई, एक गंटा फेच्ट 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 पेच्ट पे की रिजलूशन है, पार्लिमेंट की रिजलूशन कहती है, कि जमू किश्मीर, गिल्गित, बलतिस्तान, आजाद किश्मीर जिसको बोलते है, सारा हिंदोस्तान का अटू टंग है, कहा बिलकुल कहा है, मैंने का सर में हाथ जोड़ता हूँ, इस पर अमल करके दे दी है, दे का सर जंग भी तो नहीं कर सकते हैं, कहा जंग भी मुश्किल है, मैंने का फिर सर तरीका यह है, आपने भी लाल के लिए से, अगर आपको भी याद होगा, दोजार चोदा में, वजीर आजम साहब ने यह कहा, मैं इसलिए कहता हूँ, स्टेट्समें की तरह, उन्होंने अप जो उनको लोगों को कहना है, वो कहने हैं, लेकिन मेरंदर मुदी ने अपनी ताकत का लोहा मनवा लिया, यह से पापूलर लीडर, बट ही है तुब यह स्टेट्समें दाओ, आप उनको उस तंग नज़री से बाहर आके, दुन्या देखने कितनी बड़ी है, मैंने उनसे ए खुद माना कि गिलगित बलतिस्तान के लोग, जो उन्हें तक्रीर में कहा, आप यूटूब आज भी सुरिश करें, मुदी जी ने कहा, कि गिलगित बलतिस्तान के लोग हिंदोस्तान का हिसाब बना चाहते हैं, कहा कि नहीं कहा, मैंने उनसे भी यह कहा, मुँपे कहा, शाय सजार लून साब और महबा मुफ्सी तो चला चला के गला फाड के बोलने हैं पांच परसंट लोग आज़ा रही डूनते हैं मैंने का फिर डर किस बात का टी टुवंटी का जमाने है आए एक पिल बिसेड हो जाए तो जब गिलगित बालतस्तान भी हमारा आज़ार किश्मीर हमारा जमू भी हमारा क्श्मीर में पुगाइप पसड़ लोग आप डेट फिक्स कीजे तर्निगा लेके हम चलेंगे और पाकस्तान को जवाब ऐसा देंगे कि सारा जमू किश्मीर गिलगित बलतस्तान आज़ार किश्मीर लूसदान का आटोटन बने और हमारी पारल्लिमे सदी में boundaries को redraw करना यानि आप नहीं कोई boundaries बनाएंगे वो लगबग नामुम्किन है नमबर दो पाकिस्तान के लिए क्या आप ये मानेंगे कि कश्मीर का हर आदमी नौजवान हो वो बुजर्ग हो एक strategic पान है यानि एक chess board है उस chess board के उपर एक मौरा है जिससे आपको लगता है कि आपकी strategic ambitions फुल्फिल होते हों इससे आगे पाकिस्तान के लिए कश्मीर की कोई importance नहीं है ये एक थियोरी है कि आप इस थियोरी को मानते हैं या ठुकराते हैं या आप मानते हैं या पाकिस्तान किश्मीरियू को बहुत बड़ा खैरखा है दूनू चीज़े मेरे ख्याल में जो आपने कहा मौलब ये दूनू में कुछ वजन है लेकिन इसमें थोड़ा टाइम लगेगा पहली बात ये है कहते हैं अगर अगर अपनी मुर्गी वो गरबर नहो तो दूसरे के गार में अड़ा देने के हम जाएगी पहली बात है जब आपने इनिस्ट्रूमिट अप एक्सेशन किया वो टेंपरिडी था उसमें हम नहीं जाएंगे उसके बाद तीन चीज़ों पर हमारा नई दिली के साथ अगरिमिन्ट था उसके बाद जितना भी डैलूशन हुआ जितना भी इरोज हुआ वो नहीं जली से हुआ बीमानिया महां से हुई यहां से नहीं शेख साथ जिसने केक की तरह यहां आपको रोक कर भी यहां रोक कर आपकर आपके पूश्म तर्मी में हुई उन तमाम तर्मीमों पर महर लगाने वाले जीम सादिक थे, मीर कासिम थे, शेक मुहमद अब्दुल्ला थे, इन तमाम लोगों ने महरे तो लगाई, क्यों लगाई? क्यों लगाई? क्यों लगाई? क्यों लगाई? क्यों लगाई? क्यों लगाई? क्यों लग गियोर शकर यह बाद मैंने मुदी जी से भी कही, उन्होंने भी कहा यह बाद मैंने राजनाजी सिंग जी भी कही, जितनी भी तरामिम हुई उनको उनोंने चाहे इन्कलूरिंग इनस्रूमेंट अप एक्सेश्चन उसको उन्हें अथिंटिकेट किया कानिश्मेट एसमेली से लेकिन इदर से मुदी जी भी चला चला के कहते हैं कि सेविटी सेवन तक कोई भी एलेक्शन यहाँ पर ध्यानदार जी नहीं हुआ इसका मतलब जो भी एसमेली थे वो चोरू और बरमाशों की थी और जब वोट ही नहीं पड़े थे तो वो सारी तरह में तो खुद ना लेड़ वाइड हो जाती है एक दूसरा फिर मेरा सवाल कानश्मेली बड़ी है यूनाइट नेशन बड़ी है यूनाइट नेशन का चार्टरा पढ़ ले उसमें लिखा है कि जब भी महाँ पर एलेक्शन होंगे उनका मंडेट सिर्फ महां सडख पानी बिजली के लिए होगा वो किश्मीर इशु को एड़स नहीं कर सकते हैं अब बात आपने की रिजलूशन की आईए इस पर आते हैं पाकिस्तान के कबजेवाले कश्मीर में जो समविधान है उस समविधान के अंदर ये जीज़ें लिखित रूप में और मैं नहीं कह रहा है हुमर राइट्स वाच की रिपोर्ट कह रही है कि अगर आपको किताब भी ल मिनिस्टर हैं मुख्य मंतरी नहीं प्रधान मंतरी वहां के हैं वो एक बयान देते हैं और बयान में सिर्फ वो ये कहते हैं कि नवाज शरीफ की कुर्सी से उतरने के बाद और जिस तरीके से नवाज शरीफ को हटाया गया है मुझे लगता है कि हमें इलहाक पर दुबारा स से समझना चाहूंगा, ये कैसी लोकतांतिरिक व्वष्था है? जिस लोकतांतिरिक व्वष्था में आप यहां के लोगों को ले जाना चाहते हैं? आप उस चेंबर में थे उसको उनके साथ, उन्ह commitments को उन्हें क्या कहा? कि कमस कम जिसको आप पाक वो अकिपाइड कश्मीर बोलें, कुछ आजाद कश्मीर बोलें, लेकिन दियानेदार यह है कि वहां की लाइंड आर्डर का कोई इसू तो है नहीं, वहां पर लोग तो शांती से जीते हैं, यहां पर तो हर तरह परीशानी है, चाहिए हंदोस्तान की बेटल हार चुका है, कुछ और है, या तो डाल में काला नहीं है, सारी डाल ही काली लग रही है, मेरा इसलिए पोइंट है कि नई दिली नहीं सब कुछ किया, बैसा दिया, सड़कें बनाई, रोजगार दिया, लेकिन शायद कहीं दिल जीतने में नाकाम ही है, सतर वर्ष बहुत होता है, सतर वर्षु में आज हाँ हर एक बंदे के हाट में तरंगा होना चाही है, या मैं ऐसे कहूं कि दो परिवारों, दो तिन, दो चार पांच परिवारों का ख्याल लखा, बाकी सब को भूल जाएगा, वो बात भी किसी हा तक सही है, लेकिन वोट तो लोग ही देते हैं, या मैं ये भी माना चाहिए, लोगों को भी महादबा करना चाहिए, अजरे साब, आपने कश्मीर को डिफेंड किया है, और बहुत जबरदस तरीकी से डिफेंड किया है, अब थोड़ा जम्मो और लद्दाख की तरपाते हैं, आपकी जितनी बाते हैं, आपका पार्टी से जुड़े वे कुछ लोग हैं, उनके कारण वहाँ पर मख़भी कुछ मामले हुए, हलागुला हुआ, आप से जानना चाहूंगा, आप जब पूरे राज्य की बात करते हैं, पूर्न राज्य की बात करते हैं, तो आपकी राज्यनिती लखनपूर से क्यों नही पार्टी के लोग हैं, महाँ पर कभी कोई ऐसा इशू बनाती हैं, जिससे कोई मलब कोई इशू बन जाते हैं, नहीं आप दे पार्टी जूड़े हुआ है, एक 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 शी कारता हूँ, मैं उसी चीज़ पर आता हूँ, मैं आपको दावे से कहता हूँ कि पुलीस और डिप अफ्तान उनके सामने रखता, एक दूसरी बात, मैं आपको ही बिंग सिटीजन आफ दे स्टेट, जनलिस्ट अपनी जगा, कल मुझे परमिशन दें, मैं जमू के रुगनात चोक में, रुगनात मंदर के बाहर अपनी स्पीश करता हूँ, जमू के मेरे डोगरा बाई मेरे स ना निकले तो मैं सियासु छोड़ दूँगा, जब करने ही नहीं दे रहे हैं, मुझे आप सर अबी एक आर्ट याए के जरी आप जमू के स्सपी साब से मालूम करने, कि मैंने कितनी बार कटवा और बागी जगों के लिए परमिशन मांगा जाने के लिए, जहां पर मेरे ग पर तो उनको जेल जाना है, जनाब जमू मेरा जान है, जमू के बगए तो नाम, सची में कहता हूँ, नामकमल है, को ने कहेगा, जमू तो हमारे लिए सब कुछ है, छे मीने यहां, छे मीने वहां, मैं दरबार मुझे हाला कि खिलाफ हूँ, लेकिन एक उसका एक ही एड़म नन-Muslim बायों के नंबर मेरे फोन में होंगे, हर अलाके से, लेकिन मेरे पास यह रिसोर्स नहीं है, सरकार भी नहीं जाने देती है, जो मेरी एडियाल्जी है, मुझे पता है, उसमें किश्मीर इशु एक चीज़, जिस मॉडल की गवर्ननस में ने दी, जो सिंपलिस्टी म ने हाज़का दिए, जिस तरह में आम आदमी की बात करता हूँ, वो हिंदू के लिए भी है, मसलिमान के लिए भी है, बोद के लिए भी है, अगर मेरे पास दिसोर्स होते हैं, मैं तो यहां से ज़्यादा जिम्हों में अपनी स्यास्त दंग से कर सकता हूँ, और मुझे है क जम्हों के लोग मेरा साथ देंगे, और बहुत दिन भी आएगा, जिन्दकी रही दो, इजनर साब बिलकुल आखरी सवाल है हम, दो ही सवाल है मेरे, एक सवाल तो यह है कि आप बात जम्हों परांद की करते हैं, आपके तमाम लीडर करते हैं, नेशनल कांफरंस वाले भी, जम्हों यह वो, पीडिपी वाले भी, लेकिन जब हम आपके पार्टी का धांचा देखते हैं, आपका हुरियत कांफरंस ले ले ले, आपके मेंस्ट्रीम ले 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 या अलगावादी ले ले ले, दोनों, दोनों स्ट्रक्चरों में आप क्या करते हैं, कि आपका स्पोक्स यक्रिषकरी भी आप के कश्मीर का होना चाहिए आपके पार्टी के तमाम, जो बड़े अहुदों पर狂 हैं तमाम के तमाम आपके अपने अलाकों के होने चाहिए, लेकिन आपको पूरा मुपरांथ अपने साथ चाहिए कि आपको लगता है राजदिक तोर पर यह संभव है कि आप एक पूरे रिजिन को रिप्रेजेंटेशन ही ना दें और उसके बाद आप यह तवक्का रखें पहला सवाल पूरे इंट्री में जिसे मैं सव परसेंट सहमत हूँ मैं बिलकुल आपकी बात का एक एक शब्त मानता हूँ लेकिन इसमें आप अपनी पार्टी की सफाई आप कहें या कुछ कहें अभी हमारी पार्टी को तीन चार साल हो गए हमारी पार्टी में इभी इंजिन पार्टी के लिए वाइस प्रेज़न बना लें एक आज जनरल सक्रीब बना लें बागी धाशा बना लें ये मेरी दिली तमना है कैसा वाइस प्रेज़न और कैसा स्पोक्स्मेंट होगा जैसा नैशनल कानफरंस के पास है कि उसे फोन करके पूछना पड़ता कि जनाब मैं बोलू कुछ या मैं चुपी रहा हूँ मैं उनकी वगाला थोड़ा कर सकता हूँ सर आपको मालूम है वो मुझे एसमेले में नहीं बोलते थे अपने भी खफा मुझे से बेगाने भी नाखुश में जाहर हिलाहिल को कभी कहन सकाकंद मेरे हिसाब से वह आप उनसे पूछ लें मुझे उनके बेगाने की शादी में अब्दल्ला दिमाना मुझे उनसे कुछ नहीं नहीं तो हमारा बेड़ा गर कर ही दिया हम तो डूबे हैं सनम तो मैं भी बहा ले जाएंगे दिल्ली के लिए पाइगाम है उनका तो मेरे हिसाब से आपने सही बात कही जब आप पीडी पी एंसी का देख लें चनाब एली और पीर पंचाल उनके लिए एक वोट बेंक से जारा कुछ नहीं है जब बीजेपी की बात करें वो भी जमों के डाइडिस्क में सिमिट जाते हैं और वो भी किश्मीर के सही करते हैं मेरे लिए कोई कंस्टेशन नहीं है पूरी सिटेट लखनपूर से यहां तक एक है बिल्कि लखनपूर से लेके गिलगर बलत इसनादर एक है कि वो हमारे हमारी दड़कन है मुझे एक बार जाने देते हम उनसरे भी कहते जो आप ने पर नौकरियां कर रहे हैं और इससे जो हमारा तश्चुस से वो खत्रे में पढ़ता है तो उस तश्चुस को बचाने के लिए महरबानी करके को कानून बनाए कानून बन गया और बाद में उसी कानून को भारत के समविदान में सेव किया गया एक प्रेजिडेंशल ओर्डिन लिण तो मेरी अनौन है ना पहली बात यह है उनी सो सेंटेस में आपके स्क Community में प्रेजिक कानून आए तबतों हमने जन्नम भी नहीं लेरा था अबो हमारे दादा परदादा जो थे सारे तो इससे परिपट गूए है मैं बढ़ता rho goodness में किसी और चीज करके दो बाते सामने आती हैं तीन सो सतर को चलेश करके दो बाते सामने आती है पहली बात पहले आपको अपने ही समयदान पर विश्वास नहीं आपने पहले उसमें एड़ किया आज उसके पीछे पड़े हैं आप तो जब हम कहते हैं कि आप जो हमसे कमिट्मेंट की है वो कुछ उन्होंने मलब कुछ से इसला भी हो सकता है जमू के लोग जो डिमांड करते हैं कि महराजा के जनम दिन के मुगे पर छुटी होनी चाहिए मैं आज उनसे कहता हूं अगर महराजा ने 35 और 377 लाया तो इसका मलब आज आज आप अगर उसमें बीजेबी का साथ देते हैं फिर आप महराजा की विजडम का उनकी धनाए को आप चलिंज करते हैं फिर महराजा के मुझपर रहे बुदोदा ठपड है मुझे माफ करें महराजा की आत्मा को बड़ी तकलीफ होती है जब जमू के हमारे डोगरा भाई और हिंदू बाई ये कहते हैं मुदी कहेगा दिन है तो दिन हो रात को दिन कहें तो आप दो करें दो दो पांच हैं आप करेंगें पांच हैं मुदी जी ने कहा अरे जमू वालो होशार हो जा महराजा ने सोख समझ कर जमू के लोगों की वज़ा से रखा था आप किश्मीरियों की वज़ा से इस चीज़ को हटाने की बात मत की है 39. कुछ भी सदी आबादी यहां पर हिंदू की है मैं आप से समझना चाहूंगा इंजर शीट साब दिकत क्या है डिलिमिटेशन में लाख पर भी अगर आप सीट बनाएंगे तो सतर सीटे तो बनती हैं तो मुझे आप से समझना है कि क्या आप जम्मू प्रांत के वर्च कमिशन का चेर्मन बनेगा वो आप से भी तो पूछेगा हकाइक के ओपर जाएगा आबादी का तनासुब देखेगा तमाम चीजने के बाद वो फिर फैसला करेगा कि डिलिमिटेशन करनी है कि नहीं करनी है तो आप लोग इस पर राजनिती क्यों कर रहे हैं आप लोग क्य मैं उसे 101 परितिशत पूरी तरह सहमत हूं लेकि मुझे दो चीज़ें बताएए आपकी एस्मबली ने में तब हमले नहीं था वहाँ पर एक ये कानून बनाया गया है कि 2026 तक हमें कोई डिलिमिटेशन नहीं करनी है ठीक अब अगर आपने कोई कानून बनाया है लाइट व प्वंच साल की ही बाद है होने दें उसके बाद एक दूसरी बात एक इक अलेक्ट्री गोर्मिन नहीं थादा हो ऑद जो ऑला कि जिस एरिया को जो भी हिसाब मिलना प्ल कृएए भो बिलकुल मिलना चाहिए अगर जमो के लोग को लगता हमारे साथ जाती है मैं उनके साथ हूँ लेकिन हमें ये भी देखना है कि जब डिलिम्टेशन होगी उसमें एक ही पैरामिटर नहीं होता है हम तो इनसान हैं मेरे बाई आज की तारीख में जब यूर्टी यूनियन कोई इस दोई नहीं है फिर तो करना चाहिए तर डर किस बात का लादा मेरे ख्याल में इनको वेट करना चाहिए सरकार बनती है और सरकार में आने के बाद वो कुछ भी कर सकते हैं और मेरा आप से बीजेबी के दोसुसे वे घुजरिश है आपने पांच साल मेड आपने वेजेबी बी-डीबी से साथ या 4 साल उन्हों नहीं आपना वो नाजैज जिश्टा चला दिया तो उसमें आपने डिलिमिटेशन की चयोँ नहीं अब आप जुमू के लोगों को बेवकूफ में बिना रहे हैं आपके पास चार सार गोर्मेंट थी आपको कुछ नहीं करना था मैडम जी तो पूरी चारुशाने चित गिरी थी आपने उनसे जो का वो बेचारी तो आगात कर रही थी अगर उनको इमिशाजी बोलते थे मैडम जी वो कहते थे हाँ हमने फैसला किया है कल से दो और दो छे होते हैं वो कहती थी मुफ्ती साभी ही कहते थे सी है ना अगर तब वो उनसे कहते हैं कि मैडम जी वो कहती हाँ डिलिम्टेशन करने हैं वो कहती थे आप कर लीजे मामला खदम तब तो नहीं किया ये नाद चोर कौन थे लेकिन ये कुछ लोग थे जिनों ने फौरण वी वावेला करना शुरू किया जी मुसल्मान खत्रे में पढ़ गए बैंक को जम्मू वाले ले जाएंगे जबकि हकीकत ये है कि बैंक में जम्मू से एक लंबे समय तक चेर में आते रहे हैं और बहुत लंबे समय तक इस बैंक में कौन्टिबिशन जो रहा है जम्मू के लोगों का भी उतना ही है जितना कश्मीर के लोगों का ये अलग बात है कि 96 के बाद डॉक्टर फारुक साब के करीबी आए 2009 के बाद फिर फारुक अब्दुल्ला साब के करीबी आए आप से जानना चाहूंगा आप गाओं के किसी बंदे को भी जेके बैंका चेयर में बनाए हमारे लिए वो इस्यूद नहीं है लेकिन उसमें उतनी क्रेडिबिल्टी होनी चाहिए ही शुड फुल फिल दर आल वो नामस एंड सिटन डार्स वाट सॉइबर बट हमारा सिर्फ इतना लिमिटेड पॉइंट है और अगर आपने मेरा वो वीडियो भी देखा हो गा मैंने उसमेंगारिक होगा है कि हम उस हर स्टेप का वेलकॉम करते हैं जिसका मकसर ही ह। उसने रिवायत को आगे बढ़ाया है सभी है ना उसके बाद कमिंग तुदा पॉइंट आप मुझे कोई एक माकमा बता दें जहां पर यहां पर बैक डूर इंटरीज नहीं हुई है आप एस्सेंबली देखें अखबर साब ने कितने लगा दिये मैं तो चलाया भी मुझे उस अब हर चीज में हमें साधिश नजर आती है यह हमारी साइकी ऐसी बनी है और दिल्ली को यह साइकी दूर करनी होगी मैं गवर्न साब के अच्छे कदमों का एप्रिशेट करता हूँ उड़ी में हाथसा हुआ मैंने गवर्न साब को फोन किया मैंने का यहां पर हाथसा हुआ चाहँ बचे जले उन्हें पूईटिपोर आवर्स दोदो लाग की एक्सिशा उनको दे दी जान तो वापस नहीं आएगी लेकिन दे दिया विया अप्रिशेट उन्हें इन्हें उन्हें दो बचे जो जले हुए थे उन्हे नों को दिली लिया वहां इलाश कर वाया उसके हम उनको सलाम करते हैं लेकिंगां जहां भी वो हमारी कानशूर अथार्टी पर हमला करने की कुछ करेंगे हम उनका गला पकड़के कहेंगे हम आजसे आपको नहीं करने नहीं किमिंग बैक जमोर्ट किश्मीर बैंक मैं कहता हूँ जेके मैं क्या हूं मिनस्पल्टियां आप S.P.O देख लिए मैं M.L.A दो टाइम मेरे अपने गाओं में पीडी पी का बलाग पेजिट मेरे गाओं में आठ नौ बंदू को S.P.O लगाता है मैं M.L.A होके एक नहीं लगा सकता मैं कहता हूं हर एक चीज़ की तहकत कीज़े 90% सियासिदान और M.L.A जेल में जाएंगे बिरोक्रेट तो हैं ही अगर ये लोगों को इनसाफ देंगे न तो शायद आपके खालात निस्ट जारा ठीक होंगे पुलिटिकल इशु रहेगा लेकिन शायद लोगों का गुसा कहीं ठंडा हो जाएगा मैं इसलिए फैसला की है आपको सर्याद होगा एसंबली में यहां मुझे मीडिया से भी शिक्वा है कि अच्छी बात सामने नहीं लाते हैं जब मैं अन्दाए में मुझे जब लाके ले गए थे मैं वहां से आया तो मैंने अपनी जाहिलात की सारी पिर पहरे मुझे कहने थे सिप्रिकर साब को दी म मैं खुद गया अकाउंटिबिल्टी क्रिमिशन के पास अपने खिलाफ शिकायर लेने जस्टिस नाम मुझे आ नहीं आ रहा है एक जस्टिस साब थे सेटी साब या कोई और से शाए दोहजार सत्रह में गून थे यह जस नर्गोत रहा है हाँ तो वो हैसे का यार पहली बार क्या बने बीट रहे हैं कोई कहता है मैं कुछ ओर बना हूँ तो वो हैसे का हम आपकी पैटिशन को डिस्पोज आफ करेंगे मैंने का सर इसकी निवेस्टिकेशन कीजिए पंदरہ देना और बाद मेरी घाडी में जैजमेंट हैं मैं आपको दे भी सकता हूँ उन्हों नहों फिर मुझे चिती लिखी कि हम आपके कहने पर आपके खिलाब शकायत नहीं ले सकते हैं और आज भी मैंने फैसला किया है मैं गवर्नर साब से मिल रहा हूं विदिन टू आर थ्री डेज मैं उन्हें पूरी अपनी प्रापरटी की डिटेल अपने रिजदारों की प्रापरटी ही हर एकी प्रापरटी का हिसाब लगा लिजे अगर 99% लोग जेल लगे तो मुझे सियास्त नहीं करनी है लेकिन ऐसा नहीं चलेगा आप इंजिनर रशीद को पाकिस्तनी एजट कहींगे लेकिन अंदर से पता है लोगों की बात करता है आप इंजिनर रशीद को गाले आं थे उस तमाम सवाल हमने पूछे बहुत सारे लोग आप मेंसे कह रहे थे कि इंजिनर रशीद से ये सवाल पूछे हमने सवाल पूछे और बेबाकी के साथ इंजिनर रशीद ने हर सवाल का जवाब दिया और साफ ये किया किसी भी प्रांत के साथ कोई जगड़ा नहीं है म बात होगी तो बात बनेगी दीजे जालत फिर आजर होंगे ऐसी किसी हस्ती के साथ ऐसी कुछ और बाते करने के लिए आदा